एक विशय है जिसको मैं आज लाल किले से स्पर्स करना चाहता हूँ और वो विशय है हमारे हाँ बेतहाँ सा जो जनसंख्या विश्पोट हो रहा है यह जनसंख्या विश्पोट हमारे लिए हमारी आनेवनी पीड़ी के लिए अनेक नए संकट पैदा करता है लेकिन यह बात मानना होगा कि हमारे देश में एक जागरुक वर्ग है जो इस बात को भली बाती समझता है वे अपने घर में शिशू को जन्म देने से पहले बली भाती सोचता है कि मैं कहीं उसके साथ अन्याय तो नहीं कर दूँगा उसको जो मानी भी आवश्यक्ताओं कि पूर्ती है वो मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा उसके जो सपने हैं उन सपनों पूरो करने के लिए मैं अपनी भूमी का आदा कर पाऊंगा और नहीं पाऊंगा इन सारे परामिटर से अपने परिवार का लेखा जोका लेख करके हमारे देश में आज भी स्वयम प्रेरना से एक छोटा वर्ग परिवार को सिमित करके अपने परिवार का भी भला करता है और देश का भला करने में बहुत बड़ा योगदान देता है यह सब सम्मान के अधिकारी है यह आदर के अधिकारी है जिनका उनका जितना सम्मान करें छोटा परिवार रखके भी वो देश भक्ति को ही प्रगट करते हैं वो देश भक्ति का अभीवेक्ति करते हैं। मैं चाहूंगा कि हम सभी समाच के लोग इनके जीवन को बारी किसे देखें। गया है बच्चों ने कैसे शिख्षा पाई है वो परिवार इमारी से कैसे मुक्त है वो परिमार अपने प्राथ्मिक आवस्थे आवस्थधाौं कैसी भड़ी अदंग पूरा करता हैं। उनसे सिखें और हमारे घर में किसी भी शिशू को आने से पहले हम सोचें कि जो शिशू मेरे घर में आएगा क्या उसकी आवश्यक्ताओं की पूरती के लिए मैंने अपने आपको तयार कर लिया है क्या मैं उसको समाथ के भरोज़े ही छोड़ दूँगा अपने बच्चों को इस प्रकार की जिन्दगी जीने के लिए मजबूर होने वाले फिर भी बच्चों को जन्म देता रहता हूँ और इसलिए एक सामाजिक जागरुक्त्या की आवशक्ता है जिन लोगों ने ये बहुत बड़ी भूमिक आदा की है उनके सम्मान की आवशक्ता है और उनी के प्रयासों के उदहान लेकर के समाज के बाकी वर्ग जो अभी भी इससे बहार है उनको जोड़ करके जनसंग्या विस्फोट इसकी हमें चिंता करनी ही होगी सरकारों ने भी बिन्द बिन योजनाओं के तहट आगे आना होगा चाहे राज्य सरकार हो केंद्र सरकार हो हर किसी ने इस दाइत्व को कंदे से कंदह मिला करके हम अस्वस्त समाज नहीं सोच पकते हैं हम अस्शित समाज नहीं सोच करें